तो हाय एवरीवन, स्वागत करता हूं आज के इस न्यू क्लास में। ये क्लास थोड़ा लंबा होगा, मैनेजमेंट पूरा अच्छा से किया गया है, आप लोग देखिएगा बढ़िया से। पूरी क्लास को पूरी अपने बेसिक के हिसाब से देखा जाएगा। आई होप that पिछला आपने सभी क्लासेस को देखा होगा, अभी तक मैंने करा दिया बहुमूल्य धातुएं, सामान्य धातुएं, और यह है लोहा एवं उससे संबंधित धातुएं। और देखते हैं आगे जो जैसे जैसे होगा हम लोग पढ़ लेंगे हल्के धातुओं के बारे में, ठीक है। जैसा कि आपने पोस्टर में देखा कि हम लोग पहले लोहा के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद मैंगनीज पढ़ेंगे, निकेल पढ़ेंगे, कोबाल्ट पढ़ेंगे। इन सारे धातुओं के बारे में स्टडी करना है। बहुत ही डीपली तरीके से हमें पढ़ने की आवश्यकता है। जब तक अच्छे से पढ़ाई नहीं कीजिएगा कुछ नहीं होने वाला है। और इस आ, इस टाइप के जितने भी वीडियोज़ हैं जिसमें मैंने इस टाइप से पढ़ाया है, उन सारे वीडियोज़ से सवाल ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, सब्जेक्टिव इससे सवाल नहीं आता है। याद रखिएगा कुछ कुछ पॉइंट्स को। देखिए बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, लोहा एवं उससे संबंधित धातुओं के बारे में पढ़ना। लोहा, फेरस मेटल्स होंगे, उन सारे मेटल्स के बारे में हमें पढ़ना है, कोई अलग सा अलग दिमाग नहीं लगाना आपको। देखिए लोहा और लोहा तथा उससे संबंधित, जैसे एक चोर को आप पकड़ रहे हो, उस चोर के बारे में स्टडी करोगे कि भाई क्या क्या किया, उसी टाइप से उसके दोस्तों के बारे में पकड़ना पड़ेगा कि उसके साथ देने वाला कौन है, उससे संबंधित कौन कौन है। वही चीज़ आप लोहा के बारे में जानते हैं, कठोर होता है, लोहा का यूज हम बहुत ज़्यादा करते हैं। उसी टाइप से लोहे के जैसा और कौन कौन है, उससे संबंधित कौन कौन है, कि इसमें और लोहा पाया जाता है। भाई लोहा तो अकेला होता है, उसको इस्पात कहते हैं कच्चे लोहे को, लेकिन और भी तो बहुत सारे लोगों के साथ पाया जाता होगा, बहुत सारे खनिजों के साथ पाया जाता होगा। उन सारे चीज़ें के बारे में भी पढ़ना है। तो वही होता है, मैंगनीज पढ़ना है, कोबाल्ट पढ़ना है, निकेल पढ़ना है, सब पढ़ा देंगे आपको आज के इस वीडियो में, ठीक है। चलिए, तो लोहा को हम लोग शॉर्ट तरीके से यदि देखें ना तो उसे लौह निक्षेप कहते हैं, जिसको इंग्लिश में आयरन डिपॉजिट्स कहते हैं। ध्यान से बात समझिएगा। लोहा के यदि मात्रा, जैसे जिस प्रकार से यदि कोयला की मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है तो उसको हम लोग कोल निक्षेप यानी कि कोल डिपॉजिट्स, इंग्लिश में कोयला निक्षेप, हिंदी में कोयला निक्षेप कहते हैं। उसी प्रकार से यदि बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारा क्या पाया जा रहा है लोहा, तो उसे हम लोग बोलेंगे लौह निक्षेप, आयरन डिपॉजिट्स। ये होते हैं चार टाइप के। कितने टाइप के? चार। दो प्लस दो कितने हो गए? चार। और इधर वाला दो मोस्ट वीवीआई है, इधर वाला दो मोस्ट वीवीआई नहीं है। याद रखिएगा, जैसे बता रहा हूं वैसे ही आपको याद करना है। लोहा, इसमें हम लोग मुख्य तरीके से लोह खनिजों के बारे में पढ़ेंगे, लोहा के ही बारे में पढ़ना है। देखिए लोहा में सबसे पहले नंबर पर आता है हेमेटाइट। क्या आता है हमारे पास? हेमेटाइट। हेमेटाइट को F E two O three कहा जाता है। फेरस ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड, दोनों का एक ही नाम है हिंदी में, मतलब रासायनिक नाम फेरिक ऑक्साइड, बस एक एक परमाणु संख्या को बढ़ा दिया है। यहाँ पे F E two O three किया है और मैग्नेटाइट एक होता है, क्या होता है एक मैग्नेटाइट, इसका सूत्र होता है F E three O four. याद करने का बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है एफ ई टू ओ थ्री, याद रखिएगा F E two O थ्री ये हेमेटाइट का होता है, और मैग्नेटाइट का क्या होता है, F E three O four. क्या होता है, F E three O four. इतना आपको कंफर्म हुआ कि नहीं हुआ, इसको याद कर लीजिएगा। नंबर थ्री पे आता है हमारे पास सीडेराइट। क्या आता है, सीडेराइट। और इसी का ही दूसरा नाम एक और आता है, सीडेराइट के ही दूसरे नाम नहीं बोल सकते, मतलब सीडेराइट के ही रूप का एक और होता है, उसको लिमोनाइट कहते हैं। ध्यान से मेरी बात समझिएगा, लिमोनाइट क्या बोलते हैं, limonite, siderite, limonite, siderite, limonite, दो चीज। चौथा नंबर वाले को लेटेराइट कहते हैं, और लेटेराइट एक प्रकार का मिट्टी होता है, आप सभी को पता है। लेटेराइट क्या होता है, एक प्रकार का मिट्टी होता है, ये आप सभी को पता है। चलिए आगे हम इसको कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहला चीज़ आपको ये पता होनी चाहिए कि यदि हम किसी भी तत्व के बारे में पढ़ेंगे तो उसका निचोड़ यहाँ पे नहीं पढ़ना। हम लोग उस मॉडल से देख रहे हैं यदि कोई Geology फील्ड में जाकर आगे चल के बीएससी लेने वाला है, आगे चल के Geology में बहुत बड़ा यदि कुछ कोई कुछ करना चाहता है, तो इस तरीके से ये हमारा, हम टीचर्स का एक फ़र्ज़ है कि हम यदि कोई तत्व में यदि जा रहे हैं, कोई खनिज को पढ़ा रहे हैं, तो उसको पूरी तरीके से डीप ही कर दे तो बेटर होगा। सेम इसी प्रकार से हम लोग यहाँ पर डीप में जाने का ओनली प्रयास कर रहे हैं, लेकिन जितने भी हमारे झारखंड एकेडमिक काउंसिल या कोई भी उड़ीसा बोर्ड के हो, एमपी बोर्ड के हो, बिहार बोर्ड के हो, उत्तर प्रदेश बोर्ड के हो, उससे कोई मतलब नहीं है। टॉपिक जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछते हैं, इन सभी से ऑब्जेक्टिव पूछते हैं, सो आपको बातों को सुनना है और ऑब्जेक्टिव चीज़ों पर बहुत ज़्यादा गौर करना है। सेम प्रकार से देखिए यहाँ पे कि हेमेटाइट जो है ये उच्च क्वालिटी का लोहा को नहीं कहा जाता, इसमें 50 से 55 परसेंट ही लोहा पाया जाता है। कितना पाया जाता है, ध्यान से बात समझिएगा, 50 से 55 परसेंट तक ही लोहा इसमें पाया जाता है पूरा, जो कि अयस्क के रूप में हम लोग बोल सकते हैं। बाकी इसमें भी बहुत ज़्यादा मिलावटें आती है। देखिएगा खनिजों में यदि कोई दूसरे तत्व या दूसरे खनिज का मिलावट आ रहा है तो उसको बोलते हैं साहचर्य खनिज। क्या बोलते हैं, साहचर्य खनिज। इसको इंग्लिश में एसोसिएट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एसोसिएंट मिनरल बोलते हैं। एसोसिएंट मिनरल इसको इंग्लिश में बोला जाता है। साहचर्य मतलब उसी के साथ में पाए जाने वाले खनिज को साहचर्य खनिज कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल यदि हम इसमें बात करें, पता चला एल्युमिनियम का भी चीज़ इसमें पाया जा रहा है, ठीक है, एल्युमिनियम का भी कोई पदार्थ इसमें पाया जा रहा है, तब वहां पर हम लोग साहचर्य उसे बोल सकते हैं। देखिए हेमेटाइट सबसे ज़्यादा झारखंड में उत्पादित किया जाता है। कहाँ पे सबसे ज़्यादा हेमेटाइट, कहाँ पे, झारखंड में, ठीक है। उसके बाद बिहार, इसके बाद उड़ीसा, इसके बाद मध्य प्रदेश, इसके बाद छत्तीसगढ़, इसके बाद इत्यादि। नेक्स्ट उसी टाइप से बहुत प्रकार है, मतलब झारखंड, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बस्तर एक जिला है छत्तीसगढ़ में यहाँ पे। और मैग्नेटाइट में चलिएगा तो मैग्नेटाइट सबसे ज़्यादा जाता है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक में। मैग्नेटाइट के बारे में बता दें, सबसे उच्च क्वालिटी का लोहा होता है, सबसे उच्च क्वालिटी का F E three O four, अणु से ही पता चलेगा, स्ट्रक्चर से ही। F E two O three है यहाँ पर, F E three O four है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, गोवा, केरल हो गया। उच्च क्वालिटी का लोहा अयस्क पाया जाता है। एक बात गौर कीजिएगा आप लोग, उच्च क्वालिटी के जहाँ पर लोहा अयस्क पाया जाएगा वहाँ पर बहुत सारी नए नए चीज़ों का उत्पत्ति भी होता है।
तो क्या होते हैं, ऐसे जगहों पर बहुत ज़्यादा नए नए चीज़ों के बारे में उत्पत्ति भी होता है। सो देखिएगा जितने भी गांव देहात के जो लोग होते हैं ना, ज़्यादातर काम करने के लिए उसी इलाके में जाते हैं, लौह अयस्क वाले इलाकों में, क्षेत्रों में जाते हैं। फॉर एग्जांपल देखिएगा, यदि कोई काम करने जा रहा है तो पक्का बोलेगा कि हम कर्नाटक जा रहे हैं, आंध्र प्रदेश जा रहे हैं, गोवा जा रहे हैं, केरल जा रहे हैं, है ना, इस टाइप से बोलते रहता है। चलिए सीडेराइट, लिमोनाइट, इस इन दोनों से लोअर कैटेगरी का ये लोहा आते हैं, इनको हम लोग रानीगंज बोल सकते हैं। रानीगंज कोयला क्षेत्र जो कि झारखंड के ही आसपास में है, रानीगंज, ठीक है, यहाँ पे। और इसके बाद लेटेराइट, देखिए लेटेराइट कोई दूसरा चीज़ नहीं है, लेटेराइट एक मिट्टी होता है। लेटेराइट क्या होता है, एक मिट्टी होता है। इसके अलावा ज़्यादा आपको डीप में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेटेराइट सिर्फ और सिर्फ एक मिट्टी है और लेटेराइट में सिलिका ऑक्साइड पाया जाता है। बालू समझिए, बालू का मात्रा होता है ना, और लेटेराइट मिट्टी कैसे बनता है, अपक्षय से बनता है, पत्थरों का अपक्षय होता है ना, उससे लेटेराइट बन जाता है। तो वही सारी चीज़ें हैं, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे देखना है। चलिए, ये इससे ऑब्जेक्टिव सवाल एक भी अलग नहीं पूछेगा लोहा में। और मैं बता दूं इन दोनों में से सबसे इम्पोर्टेंट यही दोनों है। आगे समझ में कि लोहा के अयस्क निम्नलिखित में से कौन है, ऑप्शन हेमेटाइट, बॉक्साइट, ठीक है, चाल्कोपायराइट, इनमें से कोई नहीं, तो क्या हो जाएगा, हेमेटाइट। मैग्नेटाइट भी दे देता है उसी टाइप से, ठीक है। तो ये होता है। देखिए लोहा सर्वाधिक भारत में आंध्र प्रदेश एवं कर्नाटक उत्पादित करते हैं, वो भी उच्च क्वालिटी के। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको दिया गया है कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश। इसके बाद पूरे दुनिया में चाइना नंबर वन पे है, किस चीज़ में, लोहा उत्पादन के दृष्टिकोण से। उद्योग फैक्ट्री इंडस्ट्री की बात किया जाए तो वह है जमशेदपुर टाटा स्टील कारखाना। लोहा का उपयोग आपको पता होना चाहिए किस किस चीज़ों में करते हैं, ज़्यादातर मिश्र धातु का उपयोग मतलब बनाने में करते हैं, ज़्यादातर हम लोग स्टील बनाने में उपयोग करते हैं। स्टील देखिएगा बहुत मजबूत होता है, लोहा की मात्रा ज़्यादा, उसमें एल्यूमिनियम को भी मिक्स कर दिया जाता है, ठीक है। तो जमशेदपुर नाम सुने हैं, टाटा स्टील कारखाना। अब तो कोई भी चीज़ में उपयोग किया जा रहा है। जैसे कि आप अपने खिड़की, यदि आपके घर में पक्का का घर होगा तो खिड़की जो बना होगा यदि शीशा का नहीं होगा तो देखिएगा उसको आप बोलिएगा कि लोहा का है, नहीं भैया वो लोहा नहीं उसको कहते हैं, वो स्टील है। यदि प्योर लोहा रहता तो अब तक और संचारित हो चुका होता। अगर समझ में, हम लोग प्योर लोहा का यूज़ नहीं करते। प्योर लोहा जो कच्चे रूप में होता है ना, उन्हें इस्पात कहा जाता है। उसमें जब तक मिश्र धातु नहीं मिलाएंगे तो प्योर लोहा ये नहीं होता है, याद रखिएगा। चलिए इसके बाद कुल्टी, कुल्टी एक जगह का नाम है, हीरापुर भी एक जगह का नाम है, भद्रावती। तो आपको मेन चीज़ क्या याद रखना था इस पूरे टॉपिक में, हेमेटाइट मैग्नेटाइट सूत्र याद रखिएगा। मैग्नेट मैग्नेटाइट का F E three O four, hematite का F E two O three, और सबसे बड़ा कारखाना कौन है, जमशेदपुर यानी कि टाटा। कौन है, टाटा। चलिए यहाँ तक काम कंप्लीट हो गया। चलिए इसके बाद जो हमारा नंबर आता है वो आता है मैंगनीज के बारे में। आइए जानते हैं मैंगनीज क्या होता है।
चलिए, तो जैसा कि अभी आपको मैंने बताया कि कच्चे लोहे को हम लोग इस्पात भी बोल देते हैं, ठीक है। तो अभी मेरा नंबर है नंबर टू। टू के बारे में हम लोग को जानना है बढ़िया से डिटेल में, जो कि है मैंगनीज। मैंगनीज के बारे में मैं आपको बता दूं कि यह सभी इस्पातों में पाया जाएगा, यानी कि जितने भी आपको मैंने बताया कि भाई जो हेमेटाइट होते हैं वो होते हैं। देखिए हेमेटाइट में मैंने बताया कि पचास से पचपन परसेंट के बीच में पाया जाता है, पचपन प्लस यानी सत्तर परसेंट तक पाया जा सकता है अयस्क जो उच्च क्वालिटी का होता है, यानी कि मैग्नेटाइट पाया जाता है। इसके बाद इसमें आइएगा तो आपको मैंगनीज जितना भी इस्पात होगा ना दुनिया का, उस सभी इस्पात में आपको मैंगनीज पाया जाएगा, ज़्यादा नहीं पाँच दस परसेंट पंद्रह परसेंट तक पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद अत्यंत कठोर होता है, क्या होता है, अत्यंत कठोर एवं दृढ़, यानी कि दृढ़ मतलब एकदम हार्डनेस पाया जाता है। उपयोग की बात करें तो खुदाई यंत्र समझते हैं, खुदाई यंत्र जैसे किसी चीज़ का खनन करना है, खासकर जियोलॉजिकल यंत्र यदि बनाना है तो यहाँ पे इनका यूज होता है। युद्ध की सामग्रियों में भी इसका यूज हम कर सकते हैं। इसके बाद वायुयान में भी इसका उपयोग हम कर सकते हैं। और भैया बता भी किए थे कोई भी उपयोग हो, मिश्र धातु तो बनाना ही है हमको, ठीक है, तो मिश्र धातु में भी इसका उपयोग हम लोग कर सकते हैं। आता है पूरे विश्व में, पूरे विश्व में कितना आ, कौन कितना उत्पादित कर रहा है, तो मैं आपको बता दूं दक्षिण अफ्रीका, कौन आता है, दक्षिण अफ्रीका पूरे दुनिया का 80% मैंगनीज अकेले उत्पादित उत्पादित करता है। कौन, साउथ अफ्रीका की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। साउथ अफ्रीका पूरे दुनिया का 80% मैंगनीज जो है अकेले उत्पादित करता है। बात आई भारत पे, तो भारत में करीब छियासठ लाख टन, कितना, छियासठ लाख टन भारत में ही इतना ही बस आ, क्या है, निक्षेप पाया जाता है। और भारत में जो मेन मेन जो अयस्क पाया जाता है सिलोमेलिन, यही तो मेन है एग्जाम के दृष्टिकोण से। मैंने बोला ऑब्जेक्टिव ओनली अयस्कों पे आपको गौर करना है, कौन सा देश सर्वाधिक उत्पादित करता है, इस चीज़ पे गौर करना है। सिलोमेलन, सिलोमेलन, ठीक है, पायरोलुसाइट आ गया। तो अभी चाल्कोपायराइट और पायरोलुसाइट में बहुत अंतर होता है। मैंने पढ़ाया था कि तांबा का होता है चाल्कोपायराइट और इसका होता है पायरोलुसाइट, ठीक है। इसमें एक आता है बर्नाइट, इसी में आता है हॉलैंडाइट, सीटापायराइट। बट सर इसमें इंपॉर्टेंट कौन है, तो सिलोमेलन पायरालुसाइट भी भी आई है। याद कर लीजिएगा कि मैंगनीज का मोस्ट वीवीआई अयस्क क्या क्या है, सिलोमेलिन और पायरोलुसाइट होता है, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी कोई बड़ी चीज़ नहीं है यार, कोई बड़ा सेंटेंस थोड़ा याद तो कर ही सकते हैं इतना ज़्यादा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग निकेल की ओर। किसकी ओर बढ़ते हैं, निकेल की ओर, जो कि मैंने आपको क्लासिफिकेशन में वहाँ पर दिया हुआ है, निकेल की ओर। देखिए निकेल ना बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है इसका, सीधा सीधी हम बताते हैं आपको कि ये वाला किताब तो होगा ही ना आपके पास, ये किताब आपको लेना है, ये वाला भूविज्ञान ने जो एक परिचय दे रहा है हमारे पास यहाँ पर, ये इसका उपयोग हम लोग इतना नहीं करते हैं। जैसे मैंगनीज होता है तो मैंगनीज के जगह पे इसका उपयोग जो है हम थोड़े थोड़े मात्रा में कर सकते हैं। निकल का उपयोग आपको हम शॉर्टकट बता देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे बाइक होता है या कोई भी गाड़ी होता है, तो गाड़ी का जो गियर जो बनता है ना, गियर को कौन सा गियर, गियर ऐसा नहीं कि जैसे गाड़ी का जो गियर होता है तो ऐसे हिलाने वाला ये गियर रहता है, इसको गियर नहीं बोलते, गियर ओरिजिनल अंदर होता है। तो जो अंदर होता है ना उसमें निकल का यूज होता है। किस चीज़ का यूज होता है जी? निकल का यूज होता है। ये किताब से ही पढ़ाना सही रहेगा बिकॉज इसमें टॉपिक ओनली बताना है हमको। इसमें किसी प्रकार का उतना अयस्क नहीं पाया जाता है और निकल उतना एग्जाम के दृष्टिकोण से भी नहीं पूछता है, ठीक है, नई एग्जाम में पूछते हैं। मैंगनीज जिस प्रकार से जितना इंपॉर्टेंट था सेम उसी प्रकार से उतना ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर निकल भी आता है। मैंगनीज यदि नहीं मिल रहा है, निकल मिल रहा है, तो आप उसका यूज बिंदास कर सकते हैं। इसके बाद आता है हमारे पास कोबाल्ट। क्या आ जाता है इसके बाद? कोबाल्ट। कोबाल्ट भी बहुत ज़्यादा नहीं है, इसके बारे में हमें नहीं पढ़ना है उतना ज़्यादा। जैसे कोई पेंट हम कर दिए, कोबाल्ट का यूज आप समझ जाएगा। जैसे कि निकल का एक यूज मैंने बताया कि जैसे गाड़ी का गियर है हमारे पास, क्या है? गाड़ी का गियर। क्या है? गाड़ी का गियर। गाड़ी के गियर में हम लोग इसका यूज तो कर सकते हैं निकल का। बात आती है नंबर टू, जिसको हम लोग कोबाल्ट कहते हैं। कोबाल्ट का यूज वहाँ पे कर सकते हैं कि मान लीजिए मैंने एक रासायनिक विधि द्वारा बहुत अच्छे से पेंट कर दिया, अब उस पेंट को हमें उड़ाना है। क्या करना है? पेंट को उड़ाना, यानी कि रंग को उड़ाने में, रंग को उड़ाने में हम लोग किसका यूज कर सकते हैं जी? कोबाल्ट का यूज बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हम आपको और भी बता देते हैं, इसमें लोहा और लो, लोहे लोहेदार संरचना बहुत ज़्यादा पाई जाती है। किसमें? कोबाल्ट में। लोहा तो पाई जाती है। ये सब लिखना नहीं है, नहीं ये सब लिखना नहीं है, जो लिखवाना होगा मैं खुद ब खुद आपको बोर्ड पे मैं लिख दूंगा। उपयोग समझिएगा, दो उपयोग मैंने बताया। ये सवाल पूछ देता है कभी कभी ऑब्जेक्टिव में कि रंग को उड़ाने में किसका यूज करते हैं, तो कोबाल्ट को। गाड़ी के गियर में किस धातु का यूज किया जाता है, तो निकेल का किया जाता है। कंप्लीट, इतना आपको एकदम याद रखना है। चलिए ठीक, ये भी आपको इस्पात के रूप में थोड़ा मोड़ा मिल जाएगा, ठीक है। क्रोमियम यहाँ पे आता था, क्रोमियम भी उतना ज़्यादा नहीं पढ़ना है। क्रोमियम के बारे में थोड़ा सा मैं आपको लिखना चाहूँगा कि क्रोमियम, क्रोमियम जो होता है ना, क्रोमियम, क्रोमियम तो एक धातु है जो कि लोहा वाले कैटेगरी में जाता है, लेकिन लोहा का जो मुख्य खनिज आता है, जो मेन मेन टॉपिक जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ उसी को आपको लिखना है ओनली, ठीक है। क्रोमियम का जो मुख्य खनिज है ना, उसको हम लोग क्रोमाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रोमाइट। क्रोमियम का जो मुख्य खनिज है उसे हम लोग क्या बोल देते हैं? क्रोमाइट। यहाँ पे एकदम छोटा छोटा पॉइंट है, बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा हम लोग को नहीं लेना है, क्रोमाइट बोलते हैं, ठीक है। और इसमें 50% से अधिक क्या पाया जाता है? क्रोमियम ऑक्साइड पाया जाता है। ये क्रोमाइट में क्या पाया जाता है? क्रोमाइट का आपको सूत्र भी मैं लिख दे रहा हूँ, C R two O three, C R two O three यहाँ पे आ गया, ठीक है ना। C R two O three chromite का ये फॉर्मूला होता है और इसमें 50% से अधिक ये ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं? ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं। क्या चीज़ पाए जाते हैं? क्रोमाइट। क्या पाए जाते हैं? क्रोमाइट। इसका बहुत ज़्यादा जो है यूज हमारे पास यहाँ पे है, जैसे कि तापरोधी कार्यों में हम लोग इसका यूज करते हैं। कहाँ पे करते हैं? तापरोधी कार्यों में। इसका प्रमुख उत्पादक देश हमारा आता है कजाकिस्तान। देखिए लिख दे रहे हैं, उत्पादक देश क्या आता है? कजाकिस्तान, कजाकिस्तान, ठीक है। इसके बाद कजाकिस्तान के बाद जो है हमारा एक और नाम आता है जिसको दक्षिण अफ्रीका कहते हैं। क्या कहते हैं? दक्षिण अफ्रीका आता है, भारत भी आता है। तो कजाकिस्तान के बाद तुरंत नंबर टू पर आता है हमारे पास दक्षिण अफ्रीका। क्या आता है? दक्षिण अफ्रीका। इसके बाद नंबर थ्री पे हमारा आ जाता है भारत। क्या आ जाता है? भारत। चलिए यहाँ तक तो कंप्लीट है, लेकिन भारत में कहाँ पे मिलेगा भाई? ये तो उत्पादक देश हो गया कि कजाकिस्तान हो गया, दक्षिण अफ्रीका हो गया, भारत आ गया। लेकिन अब भारत की बात कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांकी हिंदुस्तान की। भारत में आ जाता है उड़ीसा वाले राज्य में ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। पूरे भारत में जितना आपका क्रोमाइट यानी कि क्रोमियम पाया जाता है, पूरे भारत का 98% क्रोमियम उड़ीसा में पाया जाता है। इसके अलावे आपको कुछ भी आगे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है इसमें। उपयोग में यदि बात करें उपयोग एक, तो धातु शोधन जानते हैं, तो वही धातु शोधन में इसका यूज हम लोग कर सकते हैं, बाकी कुछ एक्स्ट्रा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तो देखिए जितने भी नाम है ना, जो मेन मेन इस अयस्क में पढ़ना था ना भाई साहब, वो पढ़ना था लोहा पढ़ा दिए, तांबा पढ़ा दिए, एल्युमिनियम नहीं पढ़ाए हैं अभी, इसी क्लास में हम पढ़ाने का प्रयास कर लेते हैं, इसी में हो जाएगा। इसके बाद हम लोग सोना पढ़ लिए, चांदी पढ़ लिए, है ना, मैंगनीज पढ़ लिए। मैंगनीज का भी तो यूज उतना नहीं था, वो था मतलब क्या बोलते हैं उसको, युद्ध के इसमें करने में, वायुयान बनाने में मजबूत था, लड़ने वाले कोई हथियार में, कोई खनने वाला हथियार है उसमें बनाना है, तो ये सारी चीज़ों में हम लोग उसका यूज़ जो है करते थे। इसके अलावे हम लोग बहुत सारे पढ़ लिए, अभी लिथियम उथियम ये सब हल्के धातु के बारे में पढ़ना है। हल्के धातु के बारे में आपको मैं बार बार बता रहा हूँ कि पीरियोडिक टेबल जो भी हमने पढ़ाया है उसको देख लीजिए। वो पीरियोडिक टेबल हम Class 12th के बेस पर नहीं बताए हैं, उसमें हम हर एक तत्वों के बारे में यूज बताए हैं, बस सिर्फ बस यही बात हम आपसे कहना चाहते हैं, उसे आप देख लीजिए, बहुत बेहतर होगा, बेहतर तरीके से उसमें बताया गया है। चलिए इसको हम करते हैं इरेज और देखते हैं अपने अगले टॉपिक को। जितना लिखना होगा आप लिख सकते हैं इसमें से। तो हाय एवरीवन, आज सेकंड डे हम इस वीडियो को शूट कर रहे हैं क्योंकि इतना गर्मी था, लाइट उट कट गया था, पूरा प्रॉब्लम हो गया था। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। जो क्रोमियम था उसके बारे में पढ़ चुके थे, उसका जो सिंबल होता है वो सी आर होता है, सी आर, सी आर ना, क्रोमियम का क्या होता है सिंबल, सी आर। इसमें आपको एक यूज के बारे में हम उसमें बताना चाहते थे कि क्रोमियम, क्रोमियम के पीछे का जो कहानी था ना, वो एक ऐसा था कि जैसे क्रोमियम को तापरोधी में यूज करते हैं, जैसे धातु शोधन में बता दिए थे, उसका उपयोग थोड़ा सा देख लीजिएगा जो लिखे हैं आप लोग अभी, तो उसमें हम लोग ये बताए थे तापरोधी भी एक होता है। तापरोधी में हम ये बता सकते हैं ना कि जैसे कोई शादी फंक्शन में हम एक जगह पे गए हुए थे, तो वहाँ पे क्या होता है कि जनरेटर होता है, ठीक, अब उसके लिए स्टेबलाइज़र आता है कंट्रोलर के रूप में कि जिस विद्युत उपकरण को जितना विद्युत चाहिए उतना ही उसको मिले। फॉर एग्जाम्पल स्टेबलाइजर का क्या काम क्या है कि कितना वोल्टेज आ रहा है उसको कंट्रोल करके जो भी चीज़ है उतना उसको मैनेजमेंट करता है। स्टेबलाइजर का यूज आप समझ रहे हैं, आपके घर में भी होगा। तो वहाँ पर ना क्या क्या होता था कि स्टेबलाइज़र यदि आपका है तब तो ठीक है, लेकिन नहीं है और आपको डर है कि कहीं कोई वस्तु है, कोई यंत्र है, उसको उड़ा उड़, मतलब उड़ा सकता है, उसको ख़राब कर सकता है करंट, तो उस जगह पे आप क्रोमियम के तार का यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको बहुत अच्छा एक उदाहरण हम देते हैं। जैसे मेरे घर में एक मोटर है, बहुत बड़ा सा मोटर है, ठीक है ना, विद्युत मोटर है। तो सीधा जब कनेक्शन सब कुछ कराया हुआ है, कोई रिकवरी मत कर देना, ठीक है ना। तो वहाँ से जैसे ही हम लोग वो करते थे, यानी कि करंट को खींचते थे, तो करंट को खींचने के दौरान तार से सीधा मोटर पर ले जाते थे ना, तो मेरा मोटर जो था वो ऑटोमेटिक था, यानी कि कम वोल्टेज मिलता तब नहीं चलता, ज़्यादा मिलता तब भी नहीं चलता, यानी कि मीडियम का उसको करंट चाहिए होता था। 440 से कम, 220 से ज़्यादा, यदि 220 से कम आ गया तो चलता ही नहीं, 440 प्लस कर गया तब भी नहीं चलता, ऑटोमेटिक था, लेकिन ख़राब नहीं होता। बट यहाँ पर प्रॉब्लम क्या था कि उसको बढ़िया एक एक नहीं होता है स, आ, मतलब जो उसका जो करंट सप्लाई हो रहा है वो एकदम क्या बोलते हैं उसको, एवरेज हो, मतलब ना ज़्यादा ना कम हो, ठीक है। तो उस टाइप के करने के लिए हम लोग लगाए क्रोमियम का तार, और वो तार एकदम बढ़िया से मोटर को चला रहा है, एकदम कोई टेंशन नहीं, वोल्टेज कम ज़्यादा हो रहा है कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। तो मतलब क्या समझ में आया, तापरोधी उसका प्रतिरोधकता ज़्यादा होता है, प्रतिरोधकता क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसलिए उसका यूज हम वहाँ पर भी कर सकते हैं, विद्युत उपकरणों में भी कर सकते हैं, तापरोधी धातु शोधन में भी उसका उपयोग हम लोग करते हैं। किसका करते हैं, तो क्रोमियम का करते हैं। अब देखिए यहाँ पर आता है हमारे पास एक नया टॉपिक जिसको हम लोग मोलिब्डेनम कहते हैं। क्या कहते हैं, मोलिब्डेनम का संकेत MO होता है। क्या होता है, MO। यहाँ पे मैंगनीज हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं, उसका संकेत Mn होता है, तो इसको क्या बोलते हैं, MO बोलते हैं। देखिए हम आपको बहुत बार से बताते आ रहे हैं कि हम लोग उन धातुओं के बारे में, उन चीज़ों के बारे में, उन टॉपिक्स के बारे में पढ़ रहे हैं जो इकोनॉमिकल तरीके से उपयोग में आने वाले हैं तथा वे कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, क्या उपयोगिता है, ये सब चीज़ हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं। तो देखिएगा प्रथम जो इसका जो प्रमुख जो खनिज है, प्रमुख खनिज को मोलिब्डेनाइट कहते हैं। देखिएगा हम आपको बताए हैं कि क्या क्या याद करना है। उस खनिज का, उस तत्व का, उस धातु का सिंपल अयस्क के बारे में आपको जान लेना है, ठीक है। अयस्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और उसके बाद जैसे क्रोमियम का क्रोमाइट होता था, सेम उसी प्रकार से मोलिब्डेनम का मोलिब्डेनाइट होता है। क्या होता है, मो, मोलिब्डेनाइट हो गया यहाँ पे। चलिए, तो ये कैसा दिखता है, चमकदार दिखेगा, शीशे के समान होता है। कैसा होता है, चमकदार होगा तथा शीशा जैसा होता है ना, शीशा पीबी, उसके जैसा ये दिखता है, ठीक है। इसका उपयोग हम लोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं, वायरलेस यंत्र यानी कि ब्लूटूथ, ब्लूटूथ सिस्टम समझते हैं, ब्लूटूथ सिस्टम में हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक है। और तो ब्लूटूथ जितने भी होते हैं उसमें क्या लगा रहता है, मोलिब्डेनम लगा रहता है। क्या लगा रहता है, मोलिब्डेनम। विद्युत यंत्रों में, विद्युत यंत्रों में आप लोग एक ऐसे भी बैटरी यंत्रों में आप लोग समझ सकते हैं, रेडियो, क्या हो गया, रेडियो और विद्युत उपकरण जो जो बहुत बड़ा बड़ा, जैसे फोन, फोन में भी मोलिब्डेनाइट होता ही होगा, कैमरा में भी होता है, ठीक है। मेमोरी कार्ड आप लोग जानते हैं, उसमें कुछ चमकदार शीशा जैसा लेड जैसा लगा रहता है, उसको भी मोलिब्डेनम कहते हैं। क्या कहते हैं? मोलिब्डेनम। उसके अंदर में भी ये लगाया जाता है। सिम कार्ड के नाम सुने, इसमें भी वो लगाया जाता है। चलिए उत्पादक देश की बात कर लेते हैं कि पूरे विश्व में ये कहाँ कहाँ पे उत्पादित होता है। सबसे पहले नंबर पे आता है अमेरिका। क्या आता है? अमेरिका। उसके बाद मैक्सिको, उसके बाद नॉर्वे। क्या आता है? नॉर्वे। और भारत में भाई कहाँ कहाँ मिलता है? हम बोले थे कि खनिजों का राजा हमारे झारखंड को कहा जाता है। ये सभी जगह पे सभी राज्यों में नहीं पाया जाता है। भारत में एकमात्र जगह है झारखंड। झारखंड के छोटा नागपुर में मिलेगा और झारखंड में ही मिलेगा हजारीबाग में। कहाँ मिलेगा? हजारीबाग में। तो क्या समझ आया कि मोलिब्डेनम हमारे झारखंड में पाया जाता है। समझ में आ गया? ये हो गया हमारे पास मोलिब्डेनम। अगर आपको यदि कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है तब आप हमें बता सकते हैं, और आपको अभी तक इस वीडियो के माध्यम से टोटल फाइनल ही करवा दिया गया। लाइक जैसे कल, कल के क्लास में हम लोगों ने देखा था कार्बन के बारे में, यानी कि कोयला के बारे में, कोयले के प्रकारों के बारे में, उसके हर एक यूज के बारे में, उसके उसमें ये मान के बारे में, तो इतना सारी चीज़ों के बारे में हम लोग जान चुके हैं। तो अभी ये लास्ट क्लास होने वाला है जिसमें हम हर एक धातुओं के बारे में पढ़ते थे, सब खत्म हो चुका है, ठीक है ना। इसमें टोटल हमको आज के क्लास में फाइनल ही कर देना है, कोई ज़्यादा टॉपिक इसमें बचा नहीं है, ठीक है। तो इसको फटाक से फाइनल करते हैं और देखते हैं अपने अगले वाले टॉपिक को। तो ये वाला जो है ना और भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से मेरी बातों को समझिएगा। जितने भी टाइटेनियम, ध्यान से बात समझिएगा, इसका नाम ही है टाइटेनियम। क्या नाम है? टाइटेनियम। इसमें आप जितना भी मेकअप करते हैं, क्रीम करते हैं, पाउडर लगाते हैं, सब में यूज होता है किसका? टाइटेनियम का। ध्यान से बात समझिएगा, अभी आगे देखते हैं। देखिए टाइटेनियम को टी आई से डिनोट हम लोग करते हैं। उपयोग कहाँ पे? मिश्र धातु बनाने में। मिश्र धातु बनाने में सिंपली उपयोग, जैसे धात्विक तरीके से यदि देखा जाए ना बहुत बड़े स्तर पे, तो कहाँ पे मिश्र धातु बनाने में इसका यूज जो है किया जाता है। प्रमुख खनिज को इल्मेनाइट कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट वी वी आई, ठीक है, कि प्रमुख खनिज यानी कि टाइटेनियम का अयस्क को क्या बोलते हैं, तो सीधा इसका आंसर क्या हो जाएगा? इल्मेनाइट हो जाएगा। उपस्थिति कहाँ पे मिलेंगे? समुद्री तटीय रेत में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? समुद्री तटीय रेतों में, यानी कि समुद्र के किनारे बालुओं में ये मिलेंगे आपको, ठीक है। चलिए विश्व में ऑस्ट्रेलिया नंबर वन पे आता है, और भारत में यदि देखा जाए तो पूर्वी, यानी कि नक्शा देखने बताए थे आपको, एच डब्ल्यू दिए थे कि आपको साथ में रखना है नक्शा। क्या रखना है? नक्शा। देखिए आप यदि नक्शे के इस साइड में खड़े हैं तो ऊपर की ओर आपका क्या हो जाएगा? उत्तर दिशा, नीचे की ओर दक्षिण, राइट साइड इधर से मान लो ये कि ये नक्शा है, राइट साइड ये वाला क्या हो गया? पूरब, इस साइड पश्चिम। तो आप देखिए भारत के नक्शा में उधर चला जाएगा पश्चिम बंगाल, झारखंड, उधर वाला जो असम हो गया, उधर सब चीज़ पूर्वी। लेकिन समुद्री इलाकों में क्या हो जाएगा? पूरब साइड में बंगाल की खाड़ी है, भारत के पूरब साइड में क्या है? बंगाल की खाड़ी, उस साइड में टोटल। और यहाँ पे देखिएगा पश्चिमी भी दिया है जी, क्या दिया है? पश्चिमी, यानी कि पूर्वी इधर और पश्चिमी इधर, अरब सागर भी, अरब सागर और प-, बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल एंड अरब सागर, ये दोनों जगह पे क्या आपको मिलेंगे? ये मिलेंगे समुद्री तटों पर मिलेंगे, ठीक। चलिए उसके बाद आंध्र प्रदेश, केरल, बीचवा में वही ना आया जी। देखिए बे ऑफ बंगाल और अरब सागर में क्या क्या आया? आंध्र प्रदेश आया, केरल आ गया, महाराष्ट्र भी आया, पश्चिम बंगाल भी आया, ठीक है, वेस्ट बंगाल भी आया, उड़ीसा भी आया, तमिलनाडु भी आया, इत्यादि। इतने इतने राज्य आते हैं। इसीलिए हम आपको एस डब्ल्यू दिए थे कि मैप देख लीजिएगा, टोटल समझ में आ जाएगा क्या पाए जाएंगे इन जगहों पे। तो टाइट टाइटेनियम क्या पाया जाता है? टाइटेनियम। उपयोग देखिएगा सिंपली रंग बनाने में, जितने भी दुनिया में कलर बनाया जाता है सभी कलर्स में टाइटेनियम का थोड़ा थोड़ा अंश मिलाया जाता है। इसके बाद कागज़ों में, कहाँ पे का, का, जितने भी कागज़ बनते हैं उनमें, सूती कपड़ों में, श्रृंगार में, जितने भी मेकअप वेकअप का जो भी सामान है श्रृंगार से संबंधित, ठीक है, सब कुछ में किसका यूज किया जाएगा? इसका, ठीक है। प्लास्टिक में, स्याही में, इंक जिसे कहते हैं, ये सब में क्या लगा हुआ है? टाइटेनियम। आया समझ में? इसमें कोई डाउट है क्या आपको? टाइटेनियम में कोई डाउट है? लोग, बहुत सारे लोग जो हैं हमसे नोट्स मांगते हैं। मैं आपको बता दूं ये नोट्स नहीं है, ये नोट्स जो जो मेन है, जो जो हमको पता है वो चीज़ हम सीधे सीधे आपको लिख कर यहाँ पे दे दे रहे हैं। नोट्स मांगेगा, मेरे पास नोट्स कहाँ से आएगा, कौन लिखेगा, ठीक है। स्टूडेंट्स का कॉपी आपको प्रोवाइड कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो कॉपी प्रोवाइड करके भी क्या फ़ायदा, वो उनका नोट्स है, देन देने की बात तो दूर, वो उनका नोट्स है, आप अपना नोट्स तैयार कीजिएगा, उनको भी तो सेम ऐसे लिखवाया गया है। वो मान लीजिए भी जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनका नोट्स वो अपने हिसाब से उन लोग बनाए हैं और आप अपना नोट्स अपने हिसाब से बनाइएगा। इसीलिए किसी और का नोट्स देखने से बेहतर है कि आप अपना नोट्स अपने खुद से ही तैयार करें, ठीक है। अब अगला चीज़ हमारे पास मात्र एक टॉपिक है, उसके बाद एक टॉपिक है जिसको हम लोग एल्यूमिनियम बोल रहे हैं। तो एल्यूमिनियम और इसके बाद अभी जो हम लोग को पढ़ना है वो है पढ़ना है टंगस्टन, जो कि एक छोटा सा टॉपिक है। चलिए उसके बारे में जिक्र करते हैं। तो अगला टॉपिक है हमारे पास टंगस्टन, जो कि मोस्ट वीवीआई है। देखिए टंगस्टन के बारे में आप अभी तक सिर्फ इतना ही जानते होंगे क्लास टेंथ लेवल से कि जो विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट लगा होता है, जिसको हम लोग तंतु कहते हैं, उसमें क्या लगा रहता है? टंगस्टन लगा रहता है। तो फिलामेंट में ये लगा रहता है। इसके बाद देखिए टंगस्टन, टंगस्टन कठोर पदार्थ है। क्या है? कठोर है, भारी भी है, प्लस में इसका कलर की यदि बात करें तो ये ब्राउन कलर के होते हैं। कैसे कलर के होते हैं? ब्राउन कलर के हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, इनके और की यदि बात किया जाए और अयस्क की बात करें तो वोल्फ्रेमाइट होते हैं। क्या होते हैं? वोल्फ्रेमाइट, वोल्फ्रेमाइट, ठीक है, वोल्फ्रेमाइट। इसके बाद उपयोग की बात करें, ये सब लिख लीजिएगा, ये वीवीआई है, ठीक है। इसके बाद विद्युत यंत्रों में, विद्युत यंत्रों में सारा चीज़ आ गया, जैसे बल्ब आ गया, टीवी आ गया, है ना, रेडियो आ गया, सब चीज़ आ जाएगा इसमें। टीवी, राडार, राडार आप लोग नहीं जानते होंगे। जैसे राडार ये होता है कि जैसे हवाई जहाज़ होता है, तो हवाई जहाज़ जैसे ही लैंड करता है ना, तो आने के लिए उसको एकदम क्या बोलते हैं, वायु को चीर कर आना पड़ता है तो रडार निकलता है। उसका जो विंग्स होते हैं ना, विंग्स इस टाइप से विंग्स, वे विंग्स में से रडार एक पतली सी परत निकलता है, उस, उसी को रडार कहा जाता है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल में यदि जानना है तो बहुत सारे वीडियोज पड़े हुए हैं चैनल पे, वो सब जाकर आप देख सकते हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे। राडार, टीवी, रेडियो, ठीक है, ये सब तो समझ ही रहे हैं उपयोग। उत्पादक देश की बात कर रहे हैं, पहले कंट्री कौन कौन से हैं। सबसे पहला नंबर पर आता है रूस, चाइना में पाया जाता है। रूस चाइना में ये पाया जाता है, भारत में भी पाया जाएगा, बट देखिए जब बहुत ज़्यादा मात्रा नहीं होता तो उसका हम लोग क्या बोलते हैं, जिक्र ही नहीं करते। तो भारत में पाया जाता है अमरगांव में। कहाँ पाया जाएगा? अमरगांव। और एक जगह है नागपुर, उसी को अमरगांव कहा जाता है। उसी जगह पे एक इलाका है नागपुर में भी एक जगह है, क्या चीज़, अमरगांव नाम कर, ठीक है, तो उसमें ये पाया जाएगा। इसके बाद सिंहभूम, झारखंड है भाई साहब, यहाँ पे सब कुछ मिलेगा आपको। सिंहभूम कहाँ पे आ गया? झारखंड में भी ये पाया जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया टंगस्टन का यूज एंड उसका और एंड क्या चीज़, उसका डिस्ट्रीब्यूशन, कि वो कहाँ कहाँ पाया जा रहा है, कहाँ कहाँ नहीं पाया जा रहा है। देखिए अभी तक जितने भी एलिमेंट्स के बारे में हम बता रहे हैं, ये ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आपको लिख लेना है, इसमें से अयस्कों के नाम आपको याद करना है, ताकि अब देखिए हमें नहीं लगता कि अब सिलेबस जो है बहुत ज़्यादा बचा हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं है। अब है वो सब क्या बोलते हैं उसको, पूरा जीवी महाकल्प, ये नवजीवी, मतलब क्या बोल सकते हैं, जियोलॉजिकल टाइम स्केल। तो आप लोगों को मैं बता दूं, जियोलॉजिकल टाइम स्केल का मेरा वीडियो ना बहुत पहले फरवरी में बता, मतलब इसको पढ़ाया हूँ, फरवरी, फरवरी हाँ फरवरी या जनवरी में मैं इसको पढ़ा दिया हूँ जियोलॉजिकल टाइम स्केल, जो कि मेरे चैनल पे वीडियो है एक घंटा बारह मिनट का, वो वीडियो आज भी चैनल पे है। और जो आप लोग का जो मैं प्लेलिस्ट तैयार किया हूँ Class 12th Geology दो हज़ार बाईस तेईस का, ठीक है, तेईस चौबीस का, उसमें आप जाकर देखिएगा ना, उसमें भी उसको मैं ऐड ऑन कर दिया हूँ। अब कुछ लोग सोचेगा कि नहीं सर वो तो फरवरी का वीडियो क्यों देखें, भाई टॉपिक सेम है ना, देख लीजिएगा क्या जा रहा है उसमें, ठीक है, बहुत बेहतर कॉन्सेप्ट दिया गया है, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, अन्यथा बोलेगा कि सर फिर से पढ़ाई तो पढ़ा देंगे, उसमें कोई बड़ी सी बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या समझ आया, टंगस्टन कठोर होता है, भारी होता है, भूरे कलर का होता है, अयस्क इसका वोल्फ्रेमाइट कहा जाता है, उपयोग विद्युत यंत्रों, राडार में, टीवी में, रेडियो में इसका यूज कर सकते हैं हम लोग। उत्पादक देश रूस हो गया, चाइना हो गया, भारत में अमरगांव हो गया जिसे नागपुर कहा जाता है, सिंहभूम यानी कि झारखंड हो गया। आइए देखते हैं लास्ट टॉपिक जो कि है हमारे पास एल्यूमिनियम, एंड उसके बाद इस क्लास का द एंड किया जाएगा। तो हाय एवरीवन, ये बहुत ज़्यादा लंबा टॉपिक नहीं है, ध्यान से मेरी बातों को समझिएगा। एल्युमिनियम को उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं, इसका परमाणु संख्या तेरह होता है, एल्युमिनियम का संकेत ए एल होता है। ये सब चीज़ बहुत जगहों पे पढ़ाया हुआ है, ठीक है, बहुत जगह पे इसका उपयोग की यदि बात करें तो मैंने सब चीज़ को नहीं लिखा है, जो मेन मेन जो जियोलॉजिकल जो टॉपिक था उन चीज़ों को लिखा है। सब चीज़ लिखिएगा दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि हम तत्वों में ये सब पढ़ाया हुआ है। आप लोग जो रेगुलर मेरे व्यूवर्स हैं, जो रेगुलर मेरे स्टूडेंट्स हैं, उन सभी को ये चीज़ पता है, ठीक है। तो मेन मेन जो पॉइंट्स है उन सारे पॉइंट्स के बारे में हम लोग जो है बात कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि जैसे हम लोग क्या उपयोगिता के बारे में क्या जाने कि जैसे खाद्य पदार्थों की सुरक्षा के लिए हम लोग इस टाइप के बर्तनों का यूज करते हैं एल्युमिनियम का, है ना। प्योर एल्युमिनियम तो होता नहीं है, ठीक है, उसको स्टील बनाने में भी मदद किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि लोहा के साथ एल्युमिनियम मिला दीजिएगा, स्टील बन जाएगा, ठीक। लोहा के बारे में जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं ये तो लोहा एवं उससे संबंधित धातु ही हुआ, ठीक है। तो इसमें इसको लोहा से संबंधित नहीं, इसको हम लोग हल्के धातु बोलेंगे। क्या बोलते हैं? ये हल्के धातु है, हल्के धातु। लेकिन भाई एक बात बताइए, हल्के धातु में इसमें क्यों पड़ा? क्योंकि ये अकेला था, इसके लिए एक अलग सा लेक्चर लाने की कोई आवश्यकता नहीं है। हल्के धातु में लिथियम भी आता है, सबसे हल्का धातु यदि कोई है तो लिथियम है, लेकिन सबसे हल्का एवं वो मुलायम में आता है, लेकिन ये सबसे हल्का होते हुए भी सबसे कठोर है, कौन? एल्युमिनियम, इसलिए हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसका उपयोग होता है कि इसमें जैसे कि ट्रेन का पटरी बनाना है, ट्रेन का रेलवे ट्रैक बनाना है, तो उसमें स्टील, उसको उसको लोहा नहीं बोलना है, बहुत दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं? स्टील बोलते हैं। उसमें एल्युमिनियम की अल्प मात्रा, ज़्यादा मात्रा सब मिलाकर मतलब मिश्र धातु बना दिया जाता है उसको, तब जाकर वो बनते हैं। तो एल्युमिनियम का उपयोगिता के बारे में आप समझ रहे हैं ना नॉर्मल। चलिए, एल्युमिनियम का जो प्रमुख अयस्क है, प्रमुख जो मुख्य खनिज है वो है बॉक्साइट। क्या कहते हैं उसको? बॉक्साइट कहते हैं। क्या कहते हैं? बॉक्साइट। इंग्लिश की यदि बात कीजिएगा तो ऐसे बॉक्साइट का ये स्पेलिंग है, बॉक्साइट, ठीक है। बॉक्साइट एकदम मेन है और बाकियों का कोई फार्मूला नहीं होता है। नंबर वन पे आता है बॉक्साइट, नंबर टू पे डायस्पोल, नंबर थ्री पे आता है गिब्साइट, गिब्साइट, ओके। तो नंबर वन पे जो बॉक्साइट है, बॉक्साइट में आता है A L two O three, ध्यान दीजिएगा, A L two O three two H two O, A L two O three two H two O, यहाँ पे बॉक्साइट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। आपको मैं एक चीज़ बताऊं, जब मैं केमिस्ट्री क्लास ले रहा हूँ अभी फाउंडेशन बैच बहुत जल्द शुरू होने वाला होने वाला है, तो उस फाउंडेशन बैच में मैं बताऊंगा कि भाई फार्मूला कैसे बना, ए एल टू ही क्यों, ओ थ्री ही क्यों, ऐसे बताऊंगा टोटल चीज़। देखिए, बॉक्साइट को अल्फा मोनोहाइड्रेट कहते हैं। क्या कहते हैं? बॉक्साइट को अल्फा मोनोहाइड्रेट कहते हैं। और इसमें एल्युमिनियम की मात्रा 85% रहता है। 85% क्या रहता है इसमें? एल्युमिनियम पाया जाता है। लेटेराइट प्रकार का मटर के दाने के आकार का ये होता है। तो बॉक्साइट का आकार कैसा होता है? मटर के दाने जैसा। कहाँ कहाँ पाई जाती है? रांची पाई जाएगी, लातेहार तरफ उधर जो पाया जाता है ना, वो बहुत ज़्यादा, मतलब हम लोग के इलाके तरफ बहुत ज़्यादा, मतलब मालगाड़ी के द्वारा वो लेट आ, क्या होते हैं बॉक्साइट ये ढोया जाता है। तो हम लोग बोल सकते हैं। और एकदम रेड कलर का दिखेगा, लगेगा ना कि रेड मिट्टी को हम उठाए हुए हैं जिसमें कंकड़ पत्थर पूरा भरा हुआ था। रेड, रेड मिट्टी तो नहीं, लेकिन वो पूरा बॉक्साइट रहता है, ठीक है। और कितना परसेंट रहता है? पचासी परसेंट उसमें एल्युमिनियम रहता है, समझिएगा ये, ठीक है। चलिए आगे, जो डायस्पोल है नंबर टू वाले अयस्क को, इसको बीटा मोनो मोनोहाइड्रेट, देखिएगा मोनोहाइड्रेट, मोनो मतलब अत्यंत छोटा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम लोग अल्फा मोनोहाइड्रेट बोल रहे हैं, इसको बीटा मोनोहाइड्रेट, बस सेम, इसमें भी सेम परसेंटेज पाया जाएगा, यानी कि इसमें 85 था, इसमें भी 85 पाया जाएगा, इसका कोई फॉर्मूला नहीं होता है। नेक्स्ट चलिए गिब्साइट में, गिब्साइट में आइएगा तो गिब्साइट में क्या है कि इसको हम लोग सिर्फ और सिर्फ अल्फा हाइड्रेट बोलेंगे, मोनो नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये साइज में क्या होता है, थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। क्या होता है साइज में बड़ा, तो अल्फा हाइड्रेट सिर्फ बोल देंगे, मोनो नहीं बोलना है। और इसमें एल्युमिनियम पाया जाता है सिक्स 65%। सिर्फ कितना पाया जाएगा? 65%। भारत में इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ कि इसका साइज जो था थोड़ा सा बड़ा था, तो इसमें अपक्षय हो जाएगा। क्या होगा? अपक्षय। और अपक्षय होकर वही लेटेराइट मृदा वाला बनकर और सीधा यहाँ पे आ जाता है। किस में आ जाएगा? बॉक्साइट में आ जाएगा। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं गिप्साइट उसका अयस्क नहीं है, गिप्साइट को कैटेगरी में बस रखा गया है क्योंकि यह अपक्षयित होकर टूट टूट कर फिर से बॉक्साइट में बनते हैं। इसीलिए हम लोग एल्युमिनियम में मेनली बॉक्साइट के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आई होप दैट समझ पा रहे होंगे आप लोग। अभी तक जो भी क्लासेस हैं, हम लोग को ज़्यादा क्लास में बातचीत नहीं करना है, ठीक है। जो भी हमने क्लासेस लिया है सारे क्लासेस को आपको कंटिन्यू करके देख लेना है, ठीक है। और देखते हैं कल से एक बहुत ही धमाकेदार टॉपिक के साथ हम लोग एंट्री मारने वाले हैं, खनिज निक्षेप के बारे में। आई होप दैट कोई भी डाउट आपको नहीं बचा होगा, सब चीज़ के बारे में आप आसानी से लिख सकते हैं। देखिए पेट्रोग्राफिक नोट्स जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट था, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वीडियोज़ में बता चुका है, ठीक है। तो वो सारे क्लासेस को आपको कर लेना है, बाकी क्लासेस को हम लोग देख ही रहे हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।